मित्रों, anokha sangam panchang में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विषय में। आज के पंचांग में तिथि, वार, नक्षत्र, योग और कर्ण की विस्तृत जानकारी के साथ साथ आज का शुभ समय, अभिजीत मुहूर्त, अशुभ समय, राहुकाल, आज के दिन और रात का चौघड़िया और आने वाले दिनों के व्रत और त्योहारों के बारे में पूरी पूरी जानकारी मिलती है। आइए जानते हैं आज का पंचांग। पंचांग से पहले आज का सुविचार, हमेशा दूसरों की सफलता पर ध्यान देने से बेहतर है कि अपनी सफलता पर ध्यान देकर उसे और भी बेहतर बनाना। आज की तारीख 8 अक्टूबर 2023, आज का वार रविवार। आज अश्विनी माह का नवम दिवस है और कृष्ण पक्ष। कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि दस बजकर बारह मिनट सुबह तक रहेगी। इसके बाद दशमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। आज के सूर्योदय का समय है छह बजकर सत्रह मिनट सुबह। सूर्यास्त का समय रहेगा शाम को छह बजे। चंद्रोदय का समय है एक बजकर सोलह मिनट अगले दिन सुबह पर और चंद्रास्त दो बजकर पैंतालीस मिनट दोपहर को होने वाला है। आज चंद्रमा कर्क राशि में विराजमान है। आज सूर्य कन्या राशि में विराजमान है। आज का सूर्य नक्षत्र हस्त नक्षत्र है। आज चंद्रमा पुष्य नक्षत्र में दो बजकर पैंतालीस मिनट अगले दिन सुबह तक रहेंगे। तदुपरांत चंद्रमा अश्लेषा नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। आइए जानते हैं आज के नक्षत्र के बारे में। जिन लोगों के नाम अक्षर हु, हे, हो और डा से शुरू होते हैं, ऐसे लोग होते हैं पुष्य नक्षत्र वाले। इनकी राशि होती है कर्क राशि, राशि स्वामी की चंद्रमा। तत्व जल तत्व, गण इनका रहता है देव, नाड़ी, मध्य, नक्षत्र देवता, गुरु और स्वभाव से क्षिप्र होते हैं। आज का पहला कर्ण गर दस बजकर बारह मिनट सुबह तक रहेगा। आज का दूसरा कर्ण वणिज ग्यारह बजकर बाईस मिनट मध्य रात्रि तक रहने वाला है। आइए जानते हैं अक्टूबर माह में आने वाले व्रत और त्योहारों के बारे में। आठ तारीख रविवार को दशमी तिथि श्राद्ध, नौ तारीख सोमवार को एकादशी तिथि श्राद्ध होने वाला है। दस तारीख मंगलवार को मघा श्राद्ध और इंदिरा एकादशी होगी। ग्यारह तारीख बुधवार को द्वादशी तिथि श्राद्ध और इसके साथ ही साथ प्रदोष व्रत भी है।
आज का योग सिद्ध पूरी रात्रि तक रहने वाला है। दिशाशूल की बात करें तो आज पश्चिम दिशा में दिशाशूल है। किसी खास कार्य के लिए आज के दिन पश्चिम दिशा में यात्रा ना करें। बहुत ही आवश्यक होने पर पान, घी अथवा दलिया इन वस्तुओं में से किसी एक वस्तु का भी सेवन करने के बाद अपनी यात्रा प्रारंभ करें। ऐसा करने से दिशाशूल का कुछ प्रभाव अवश्य ही कम हो सकता है। आइए जानते हैं सिद्ध योग के बारे में। एक होता है सिद्धि योग और दूसरा यह है सिद्ध योग। कोई भी कार्य सीखने की सोच रहे हैं तो इस योग में शुरुआत करनी चाहिए, वह कार्य अवश्य ही सिद्ध होगा। यह योग गुरु से मंत्र दीक्षा लेकर के मंत्र जपने का उत्तम योग बताया गया है। सिद्ध योग वाले व्यक्ति दूसरों को परामर्श सेवाएं प्रदान करने में अच्छे होते हैं। आप एक अच्छे कानूनी और संबंध सलाहकार प्रतीत होते हैं। आपका धर्म के प्रति झुकाव है और ईश्वर में भी अटूट श्रद्धा और विश्वास रखते हैं। आज का शुभ समय, आज का अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट सुबह से बारह बजकर बत्तीस मिनट दोपहर तक रहने वाला है। विजय मुहूर्त का समय दो बजकर छह मिनट दोपहर से दो बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। ब्रह्म मुहूर्त का समय चार बजकर उनतालीस मिनट सुबह से पांच बजकर अट्ठाईस मिनट सुबह तक रहेगा। आज का अशुभ समय, आज का राहुकाल चार बजकर बत्तीस मिनट शाम से छह बजे तक रहने वाला है और यमगंड काल का समय बारह बजकर नौ मिनट दोपहर से एक बजकर छत्तीस मिनट दोपहर तक रहेगा। मित्रों, राहुकाल और यमगंड काल दोनों ही अशुभ समय है, इसलिए इस समय के दौरान किसी भी प्रकार के शुभ कार्य, मांगलिक कार्य, नए कार्य प्रारंभ नहीं करने चाहिए, अन्यथा कोई विघ्न बाधा आ सकती है, कार्य अधूरे रह सकते हैं। आज के अन्य शुभ योगों में से अमृत कालम योग सात बजकर छत्तीस मिनट शाम से नौ बजकर तेईस मिनट रात्रि तक रहेगा। आज सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि पुष्य योग का समय छह बजकर सत्रह मिनट सुबह से दो बजकर पैंतालीस मिनट अगले दिन सुबह तक रहने वाला है। आइए जानते हैं आज के दिन का चौघड़िया। आज चर समय सात बजकर चवालीस मिनट सुबह से नौ बजकर तेरह मिनट सुबह तक रहेगा। लाभ समय नौ बजकर तेरह मिनट सुबह से दस बजकर इकतालीस मिनट तक रहने वाला है। अमृत समय दस बजकर इकतालीस मिनट सुबह से बारह बजकर नौ मिनट दोपहर तक रहेगा और शुभ समय एक बजकर सैंतीस मिनट दोपहर से तीन बजकर पांच मिनट तक रहने वाला है।
आज रात्रि के चौघड़िए में शुभ समय छह बजे शाम से सात बजकर बत्तीस मिनट शाम तक रहेगा। अमृत समय सात बजकर बत्तीस मिनट शाम से नौ बजकर चार मिनट रात्रि तक रहने वाला है। चर समय अर्थात सामान्य समय नौ बजकर चार मिनट से दस बजकर सैंतीस मिनट रात्रि तक रहेगा। लाभ समय एक बजकर इकतालीस मिनट अगले दिन सुबह से तीन बजकर तेरह मिनट तक रहेगा और शुभ समय चार बजकर पैंतालीस मिनट अगले दिन सुबह से छह बजकर सत्रह मिनट अगले दिन सुबह तक रहेगा। मित्रों, ये था आज का शुभ पंचांग। आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नए अपडेट के साथ। तब तक देखते रहें anokha sangam का पंचांग और इसे अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। कमेंट में लिखें जय माता दी। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।